नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने Jharkhand के लिए एक और एम्स मांगा। भारत सरकार के आयुष मंत्रालय द्वारा उत्तर प्रदेश के वाराणसी में आयोजित दो दिवसीय यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज दिवस कार्यक्रम में राज्य के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया से मुलाकात की। स्वास्थ्य मंत्री ने मुलाकात के दौरान केंद्रीय मंत्री को राज्य में स्वास्थ्य के क्षेत्र में चल रही योजनाओं की प्रगति की जानकारी दी। बता दें, बन्ना गुप्ता ने कहा है कि चाहे टीबी मुक्त भारत बनाने का सपना हो या फिर फाइलेरिया और कालाजार मुक्ति का सपना, भारत सरकार के द्वारा निर्धारित सभी लक्ष्य को Jharkhand समय से पहले पूरा करेगा। Jharkhand के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने भरोसा दिलाया है कि राज्य में स्वास्थ्य सेवा को बेहतरीन बनाने को लेकर Hemant सरकार कृत संकल्पित है और केंद्र से सहयोग मिला तो राज्य के लोगों को बेहतर इलाज के लिए दूसरे राज्यों का रुख नहीं करना पड़ेगा। आईएएस पूजा के खिलाफ एफआईआर दर्ज करे Jharkhand सरकार। ईडी प्रवर्तन निदेशालय ने Jharkhand सरकार से जेल में बंद निलंबित आईएएस अधिकारी pooj singhal के खिलाफ आय से अधिक संपत्ति अर्जित करने के लिए एफआईआर दर्ज करने को कहा है। ईडी ने यह बात राज्य सरकार को सौंपी गई एक रिपोर्ट में बयासी पॉइंट सात सात करोड़ रुपए के मनरेगा घोटाला में उनकी संपत्ति की कुर्की के संबंध में कही है। ईडी की रिपोर्ट शुक्रवार को सरकार को मिल गई है। सूत्रों के अनुसार ईडी ने सरकार से कहा है कि वह pooj singhal से उनकी संपत्ति के स्रोत बताने को कहे। ईडी ने कहा है कि राज्य सरकार के लिए पूजा के खिलाफ भ्रष्टाचार निरोधक अधिनियम के तहत एफआईआर दर्ज करना उचित होगा। ईडी ने मई में तत्कालीन खनन सचिव pooj singhal को खूंटी जिले में मनरेगा योजना के क्रियान्वयन में अठारह पॉइंट जीरो छः करोड़ रुपए घोटाले में गिरफ्तार किया है। मंत्री आलमगीर आलम को बर्खास्त करे सरकार। दीपक प्रकाश। Jharkhand हाई कोर्ट द्वारा टेंडर मैनेज मामले में की गई टिप्पणी पर राजनीति शुरू हो गई है। भाजपा प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश ने राज्य सरकार से मंत्री आलमगीर आलम को बर्खास्त करने की मांग की है। बता दें, टेंडर मैनेज मामले में मंत्री आलमगीर आलम पर Jharkhand हाईकोर्ट द्वारा की गई टिप्पणी के बाद राजनीति शुरू हो गई। भाजपा प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश ने राज्य सरकार पर निशाना साधते हुए कहा है कि भ्रष्टाचार और घोटालों में आकंठ डूबी राज्य सरकार में रोज नए कारनामे उजागर हो रहे हैं। भाजपा प्रदेश अध्यक्ष ने कहा है कि अब सरकार के मंत्री विकास की जिम्मेदारी नहीं संभाल रहे, बल्कि ठेका पट्टा टेंडर मैनेज करने में ही अपनी सारी ताकत लगा रहे हैं। उन्होंने कहा है कि उच्च न्यायालय ने जिस प्रकार से राज्य सरकार के मंत्री के खिलाफ कड़ी टिप्पणी की है, उससे राज्य सरकार का असली चेहरा उजागर हुआ है।
नए साल की तैयारी में जुटी Ranchi पुलिस। Ranchi में आगामी त्यौहार को लेकर पुलिस अलर्ट हो गई है। खासकर शराब बिक्री और सेवन को लेकर विशेष एहतियात बरतने के निर्देश दिए गए हैं। क्रिसमस और नए साल को लेकर Ranchi पुलिस अभी से अपनी तैयारी में जुट गई है। शनिवार की देर शाम Ranchi एसएसपी किशोर कौशल ने Ranchi के सभी डीएसपी और थानेदारों के साथ बैठक की। एसएसपी ने इस दौरान क्रिसमस और नए साल में सुरक्षा को लेकर कई दिशा निर्देश भी दिए। बता दें, Ranchi में शराब दुकानों के सामने भीड़ लगाकर सेवन करने वालों पर अब कार्रवाई होगी। Ranchi पुलिस ऐसे शराबियों को न सिर्फ पकड़ेगी बल्कि शराबियों के साथ दुकानदार पर भी कानूनी कार्रवाई करेगी। देवघर जिला भाजपा का होगा अपना कार्यालय। Jharkhand प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी का पहला जिला कार्यालय अपनी जमीन पर बनेगा। देवघर शहर से दो किलोमीटर की दूरी पर वार्ड नंबर 35 में स्थित कांठी दोलमपुर मौजा में भाजपा के नाम से देवघर रजिस्ट्री ऑफिस में जमीन की रजिस्ट्री हुई है। भाजपा के प्रदेश कोषाध्यक्ष दीपक बंका व जिला कोषाध्यक्ष दिलीप सिंह की उपस्थिति में जमीन की रजिस्ट्री हुई। करीब दस हजार वर्ग फीट जमीन का डीड तैयार हुआ है। इस दस हजार वर्ग फीट एरिया में आधुनिक व सुविधायुक्त भाजपा कार्यालय बनाने की योजना है। बताया जाता है कि Ranchi में भाजपा का प्रदेश कार्यालय को छोड़ राज्य भर में अन्य किसी जिले में पार्टी का अपना भवन नहीं है। Ranchi में अपनी जमीन पर भाजपा ने अपना भवन बनाया है। देवघर पहला जिला मुख्यालय बनने जा रहा है, जहां भाजपा की अपनी जमीन पर पार्टी का कार्यालय बनेगा। Jharkhand में बढ़ेगी कनकनी। उत्तरी पाकिस्तान और उससे सटे पंजाब में पश्चिमी विक्षोभ के असर से Jharkhand में आने वाले दिनों में कनकनी बढ़ेगी। राजधानी Ranchi, लौहनगरी, जमशेदपुर समेत कई जिलों का न्यूनतम तापमान इन दिनों सामान्य से अधिक हो गया है। Ranchi के बिरसा मुंडा एयरपोर्ट के पास स्थित मौसम केंद्र ने रविवार को यह जानकारी दी है। मौसम केंद्र के मुताबिक Ranchi का न्यूनतम तापमान सामान्य से तीन डिग्री अधिक है, जबकि जमशेदपुर में यह चार पॉइंट छः डिग्री सेल्सियस अधिक है। पलामू के डाल्टनगंज और चाईबासा का न्यूनतम तापमान भी सामान्य से अधिक हो गया है। डाल्टनगंज में यह सामान्य से जीरो पॉइंट सात डिग्री सेल्सियस अधिक है। Jharkhand में 12 दिसंबर से बिजली कटौती से मिलेगी राहत। Jharkhand बिजली वितरण निगम लिमिटेड जेबीवीएनएल द्वारा पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन से 750 करोड़ रुपए लोन लेने की प्रक्रिया चल रही है। पीएफसी को कागजात भेजे जा चुके हैं। बताया गया है कि 12 दिसंबर को 750 करोड़ रुपए में से 204 करोड़ रुपए रिलीज कर देगा। इस राशि का भुगतान डीवीसी को बकाया मद में सीधे पीएफसी से कर दिया जाएगा। इसके साथ ही केंद्र द्वारा बिजली लेने पर लगी रोक हट जाएगी। तब Jharkhand जरूरत के मुताबिक बिजली ले सकता है और लोड शेडिंग की समस्या से Jharkhand को निजात मिल सकती है। बता दें, वर्तमान में 300 से 400 मेगावाट की लोड शेडिंग हो रही है। हालाँकि राजधानी Ranchi को फुल लोड बिजली देने का प्रयास किया जा रहा है।
मनी लॉन्ड्रिंग के आरोपी जेल में मना रहे जश्न। मनी लॉन्ड्रिंग के आरोपियों द्वारा Ranchi स्थित बिरसा मुंडा सेंट्रल जेल में बर्थडे पार्टी और जश्न मनाने की सूचना ईडी को मिली थी। इस पर ईडी की टीम ने जेल प्रशासन से सीसीटीवी फुटेज मांगा था। जेल प्रशासन ने ईडी द्वारा भेजे गए पत्र के आलोक में पीएमएलए कोर्ट में पिटीशन दाखिल कर यह जानना चाहा था कि फुटेज देना न्यायसंगत है या नहीं। जेल प्रशासन की याचिका पर कोर्ट ने सीसीटीवी फुटेज ईडी को सौंपने का आदेश दिया है। ईडी ने सुनवाई के दौरान कोर्ट को बताया है कि मनी लॉन्ड्रिंग के आरोपी प्रशासनिक और राजनीतिक तौर पर प्रभावशाली हैं, इसलिए संबंधित आरोपियों के जेल जाने के बाद से ही उनकी गतिविधियों पर नजर रखी जा रही थी। जमशेदपुर के साकची में धारा 144 लागू। साकची में बसंत टाकीज के सामने हनुमान मंदिर में शुक्रवार की आधी रात को मंदिर की छत ढलाई की जा रही थी। वहीं शनिवार आधी रात को पुलिस ने ढलाई के लिए लगी सेटरिंग और छड़ को हटा दिया है। इस दौरान एसडीओ धालभूम पीयूष सिन्हा, एसएसपी शुभ्रांशु और टाटा स्टील के अधिकारी अमित कुमार मौजूद रहे। एसडीएम ने शुक्रवार रात से ही मंदिर के आसपास निषेधाज्ञा लगा दी थी। मंदिर के पास दो जेसीबी भी लगाए गए, जबकि दोनों ओर के रास्ते को पुलिस ने बंद कर दिया। इससे इस बात की चर्चा होने लगी कि प्रशासन मंदिर तोड़ रहा है, लेकिन एसडीओ ने कहा कि ढलाई के लिए जो पटरे और छड़ लगाए गए हैं उन्हें हटाया जा रहा है। जेसीबी सड़क के आसपास अतिक्रमण हटाने के लिए है। जैक कार्यालय का जनवरी में घेराव करेगा मोर्चा। Jharkhand राज्य वित्त रहित शिक्षा संयुक्त संघर्ष मोर्चा ने Jharkhand एकेडमिक काउंसिल में डीईओ को संयोजक बनाने का विरोध किया है। मोर्चा की बैठक शनिवार को हुई। बैठक में डीईओ और जैक कार्यालय की मनमानी के खिलाफ आंदोलन का निर्णय लिया गया। मोर्चा जनवरी में Jharkhand एकेडमिक काउंसिल कार्यालय का घेराव करेगा। बैठक में मोर्चा के रघुनाथ सिंह ने कहा है कि जब परीक्षा फॉर्म ऑनलाइन जमा किया जाता है तो इसमें डीईओ के अनुमोदन की क्या आवश्यकता है। 12 दिसंबर को मोर्चा की फिर बैठक होगी। बैठक में आंदोलन के आगे की रणनीति तय की जाएगी। चूल्हा जलता छोड़ कमरा बंद कर सो गए दंपति, दोनों की मौत। रामगढ़ जिले के कोयरी टोला में शनिवार की सुबह एक दर्दनाक घटना सामने आया है। इस घटना में वृद्ध दंपति के मौत की खबर सामने आई है। जानकारी के अनुसार शहर के कोयरी टोला के रहने वाले पैंसठ वर्षीय जीरा महतो और पचपन वर्षीय उनकी पत्नी रेणु देवी रात को ठंड के कारण अपने कमरे में चूल्हा जलाकर सोए थे। सुबह जब उनका कमरा नहीं खुला तो घर के लोगों ने काफ़ी दरवाज़ा खटखटाया। जब रूम के भीतर से दरवाज़ा नहीं खुला तो लोग दरवाज़ा को तोड़कर अंदर प्रवेश किए, जहां देखा कि जीरा महतो और उनकी पत्नी मृत अवस्था में पड़े हैं। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.